दोस्तो दबंग 3 को लेकर रेकार्ट तोर बॉक्स ओफिस पर कलेक्शन हो रही है जिया इसकी एडवांस बुकिंग की ओक्यूपेंस रिपोर्ट देखी जाए तो दोस्तो आज ये दूसरा दीन है जो एडवांस बुकिंग की हो रही है हैदराबाद और बेंगलूरू में जो की रेकार्ट तोर कमाई कर रही है हेलो दोस्तो मिरा नाम है राजीब और अप लुक देख रहे हैं राउन वलने उचे जिया बता दें कि बॉलिवूड इंडस्ट्री में सल्मान खान का एक अलग अहीं परचम चलता है वहीं दोस्तों दूसरी तरफ सल्मान खान की एक बहुत परी फ्रेंचाइज यानि कि दवंग की तीसरी फ्रेंचाइज आने जा रही है जिसको लेकर हैदराबाद और बेंगलूरू की जो उक्यूपेंस रिपोर्ट देखी गई है जिया 85% यानि कि तक्रीवन 85% जो सेट थी वो फुल हो चुकी है और अगर बात करें तो दूसरी दिन की बात कर लिजाए तो दूसरे दिन को भी लेकर तक्रीवन 65% की टिकेट जो है तो लोग फुल करवा चुके है यानि कि अगर बात कर ली जाए तो 21 दिसम्बर 2019 को भी तक्रीवन 65% की advance booking पहले ही हो चुकी है यानि कि ये दो दिन तो लगतार काफी कमाल की business करने वाली है जो तो सोई इस मताबिक इस film की advance booking देखी जा रही है उसकी growth rate में बढ़ोतरी देखी जा रही है वो काफी कमाल की है और अभी तक तक्रीवन 85% जो ticket है first day first show के लिए complete हो चुकी है first day first show ही नहीं बलकि जितने भी सोज रखे गए हैं हैदराबाद बैंगलूरू में सारे के सारे सोज हौसफुल चल रहे हैं जी हम बता दें कि दबंग 3 एक बड़ी franchise बनने जा रही है बड़ी फिल्म साबित हुई थी और दबंग 3 जो की सबसे बड़ी फिल्म साबित होने वाली है क्योंकि इसकी स्टोरी कॉंसेट काफी कमाल की है star cast वे इसमें काफी कमाल के select किये गये थे और इस फिल्म के अंदर जो action मारधार आगरवाद कर लिजा है तो रोमेंस और काफी ड्रामा देखने को मिलेगा तो दोस्तो रोमेंस और ड्रामा एक्शन थ्रिलर फिल्म है तो दोस्तो आप लोग इस फिल्म को लेकर क्या कहना चाहते हैं और साथी दोस्तो इस फिल्म की जो फर्स डे की advance booking जो है तो काफी कमाल की हो रही है और दोस्तो सकी second day भी काफी कमाल की opening के साथ ये फिल्म करने वाली है तो दोस्तो फर्स डे और सेकेंड डे की मताबिक जिस मताबिक इसकी advance booking देखी गई है उस मताबिक ये फिल्म पहले दि तकडी वन 60 करोड प्लस का क्लेक्शन कर सकती है वैसे दोस्तों आप लोग क्या कहना चाहते हैं दवंग 3 को लेकर क्योंकि दवंग 3 की 85% occupancy report देखी जा रही है यहां 85% occupancy report देखी जा रही है इस फिल्म को लेकर तो दोस्तों आपका इस बारे में कोई भी opinion हो तो इंचे comments में जुरू share करें फिला दोस्तों इस report में इतना ही जैसे मेरे पास कोई भी report आती है तो मैं अप लोग कुछर बताएंगे अगर आपने visitor हैं तो शेनल को सब्सक्राइब करें उस चैनल के साथ बने रहें